हेलो दोस्तों, नमस्कार, आज मैं आपके लिए लेकर रहा हूँ एक नया पौधा, जो कि हमारी कई बीमारियों में बहुत ही असरदार है और बहुत ही कारगर साबित होता है ये पौधा हमारे पूरे भारत वर्ष में लगबख सभी जगे पाया जाता है ये हमारे बहुत से बेप अदार्तों में इस्तिमाल होने वाला पौधा है इसका फल जो है वो सरवत बनाने में, सिकंजी बनाने में, सलात के उपर इसका घस निकाल के डालना जाता है यह बहुत ही हेल्थ फुल और बहुत ही पॉस्टिक और हमारे जाजेशिन सिस्टम को मजबूत करता है। इसकी पत्तियां जो हुती हैं वो बहुत ही फाइदे मंद होती हैं। यह फल से जादा इसकी पत्तियां फाइदे मंद होती हैं। जैसर कि आप देख रहे हैं, चोटा सा पोधा है अभी यह गमले में लगा उआ है, यह पोधा है बाईयोब नीबू का, जिसकी पतियां भी बहुत ही अथरडार होती हैं, इसकी पतियों में ऐसी अर्बुत सक्ती होती है कि यह हमारे सिर में होने वाले सिर्दर्दों को बहुत प्ल सूझते हैं। प्ल 202 मात्र से सिर डर्द करने होने लगता है। 妹 perceptions काई गालिज और निकाल कि अ folders करके रहते हैं। तो दो कि अदे के माइग्रेन जैसे सिर दर्द को भी ठाफ कर देता है. माइग्रेन एक बहुत ही जट़ल सिर में दर्द प्ैडा करता है। क्योंकि आदे सिर में भी दर्द उससे उत्पन होता है, वो आवाज उसमें सहन नहीं होती है, तेज प्रकास जब हमारे आखों में लगता है तो उससे भी हमारे सिर में बहुत जादा तकलीकों में लगती है। माइग्रेन जैसी समस्या को भी इसके सुहुने मात भी हम भी कर सकते हैं। इसके 10 ग्राम ब्रस को निकाल कर और 10 ग्राम सहत के साथ बच्चों को गर पिला दिया जाये तो उसके पेट के कीडों खतम होने लगते हैं। ऐसा प्रियोग चार-पांच साथ दिन करने से पेट में लीवर और आतें पूरी तरह से खीडों से मुक्ठ हो जाती है। इस तरह से देखिए भाईयो बहनों ये कितना ही इसकी पत्तियां और से भरपूर होती हैं। इनका सेवन करने मात से इनको सुहुने मात से हमारे शरीर की कई ब्यादियां बीमारियां अपने आप ठेक होने लगती है। माइग्रेन जैसी खतरनाग बीमारी को ठीक करने का मतलब है कि हमारे लीवर और आतों को सुहुने मात्र से इसकी पत्तियां। ये नीबू से भी ज्यादा प्रभाव साली इसकी पत्तियां होती है। इस प्रकार से ये बहुत इद्धिब और चमतकारी पौदा को मैंने आपके सामने बताया। आपको अगर हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो आप इस मेरे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, जन्नवाज।